इंडिया गठबंधन की महत्वपूर्ण बैठक आज यानी 19 दिसंबर को दिल्ली में होने जा रही है। दरअसल इस बैठक में शामिल होने के लिए राष्ट्रीय जनता दल के सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव और Bihar के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव पटना से रवाना हो चुके थे। वहीं उसके थोड़ी देर बाद Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार भी रवाना हो गए, बैठक में शामिल होंगे। इनके अलावा देश के कई बड़ी पार्टियों के बड़े नेता भी इस बैठक में शामिल होंगे। दरअसल इस बैठक को काफी महत्वपूर्ण माना जा रहा है। माना यह भी जा रहा है कि इस बैठक में सीट शेयरिंग पर चर्चा होगी, साथ ही इस बात पर चर्चा होगी कि आने वाले समय में इस गठबंधन का बड़ा चेहरा, एक फेस जो होगा जिसके नेतृत्व में चुनाव लड़ा जाएगा, वो कौन होगा। दरअसल पिछले पाँच राज्यों के परिणाम आने के बाद अब क्षेत्रीय पार्टियाँ इस बात को लेकर मांग करेंगी कि नीतीश कुमार को इस गठबंधन का नेतृत्वकर्ता बनाया जाए, उनके नेतृत्व में चुनाव लड़ा जाए। हालाँकि इस बात को लेकर Congress पर दबाव बनाया जाएगा कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को इस गठबंधन का एक बड़ा फेस बनाया जाए, उनके नेतृत्व में चुनाव लड़ा जाए, क्योंकि पिछले पाँच राज्यों के परिणाम जो निकलकर सामने आए हैं, कहीं ना कहीं बैक टू बैक Congress को झटका लगा है। अब जिसके बाद से इंडिया गठबंधन की एक महत्वपूर्ण बैठक आज यानी रखी गई है 19 दिसंबर को, और इस बैठक में इस बात को लेकर क्षेत्रीय पार्टियाँ दबाव बनाएँगी कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को, जो कि इंडिया गठबंधन के अहम सूत्रधार हैं, जिन्होंने एक एक करके सभी नेताओं पार्टियों को एकजुट कराया, जिसकी वजह से आज इंडिया गठबंधन बना है, उन्हीं को इस गठबंधन का नेतृत्वकर्ता बनाया जाए। हालाँकि इस बात को लेकर Congress पर दबाव बनाएगी अलग-अलग जो पार्टियाँ हैं देश की क्षेत्रीय पार्टियाँ, वही अब इंडिया गठबंधन की आज जो महत्वपूर्ण बैठक की गई है। हालाँकि गठबंधन की बैठक से ठीक पहले जदयू के विधायक रिंकू सिंह ने बयान जारी करते हुए कहा, उन्होंने दावा करते हुए कहा कि नीतीश कुमार स्वच्छ और ईमानदार छवि के व्यक्ति हैं, उनको छोड़कर इंडिया गठबंधन में कोई ऐसा चेहरा नहीं है जिसके आगे करके लोकसभा का चुनाव जीता जा सकता है। और ऐसे में विधायक का बड़ा दावा है। वहीं पिछले दिनों जब पाँच राज्यों के चुनाव परिणाम आए थे, उसके बाद Congress की ही विधायिका नीतू सिंह ने भी बड़ा दावा किया था कि आगे के चुनाव को नीतीश कुमार के नेतृत्व में लड़ा जाए। हालाँकि अब इस बात को लेकर भी ये देखना दिलचस्प होगा कि क्या जो बैठक में से बातें निकलकर सामने आती है, क्योंकि Congress पर इस बात को लेकर आज क्षेत्रीय पार्टियाँ बैठक में दबाव बनाएँगी कि नीतीश कुमार को नेतृत्वकर्ता बनाया जाए, क्योंकि पिछले पाँच राज्यों के परिणाम जो देखे जा रहे हैं उसमें कहीं ना कहीं Congress को बड़ा झटका लगा है, जिस वजह से आने वाले 2024 के चुनाव में बड़ी तैयारी करनी है, बीजेपी को रोकनी है, जिस वजह से कहीं ना कहीं नीतीश कुमार एक ऐसे छवि के नेता है जिन पर बेदाग है, पूरी तरह से कहीं ना कहीं स्वच्छ और ईमानदार छवि के नेता है और यही बड़ी वजह है कि उन्हें नेतृत्वकर्ता के रूप में जनता स्वीकार सकती है। और ऐसे में देखना ये दिलचस्प हुआ क्या Congress उन्हें नेतृत्वकर्ता बनाती है या नहीं। हालांकि इस बैठक में कई मुद्दे पर चर्चा होगी, कैंपेनिंग को लेकर किस तरह से कैंपेन करना है, वहीं सीट शेयरिंग की बातें की जाएंगी। हालांकि और क्या कुछ निकल कर सामने आता है ये देखना दिलचस्प होगा। ऐसे ही तमाम खबरों के लिए The India Top को सब्सक्राइब कर लीजिए, फेसबुक पर देख रहे हैं तो लाइक और शेयर कर दीजिए। धन्यवाद।